बिहार में शिक्षा विभाग ने शिक्षक नियोजन के लिए नए नियम बनाए हैं जिसके कारण हजारों की तादाद में शिक्षक अभ्याठी नियोजन से बाहर हो सकते हैं शिक्षा विभाग ने अपने प्राथमिक शिक्षक नियोजन नियमा वाली बिश्वनीस में पडिवर्तन किये हैं जिसके वज़र से हजारों आवेदक का भविस अधर में फस गया है अब यह आवेदक विभाग के अधिकारी से लेकर शिक्षा मंत्री तक गुहार लगाए है पर उनकी सुनने वाला कोई भी नहीं है आपको बता दें कि प्राथमिक श्कूल में सिक्षक बनने का ख्वाब देखने वाले जिन चार्टरों को बियत किया था उन्हें ऐसा लगा कि वो कम से कम सिक्षक तो बन ही जाएंगे लेकिन सिक्षा विभाग के नए नियम ने उनक सिक्षक के नियोजन के लिए में नई नियमावाली का एलान किया है इसके द्वारा समाधिक विज्ञान के शिक्षक बनने के लिए अशनातक में इतिहास या भूगोल का विशय होना आवस्सक कर दिया गया है पर चौकाने वाली बात या है कि इससे पहले 211 एम 214 में हुई कि नियुक्ति में ऐसी कोई रुकावत नहीं रखी गई थी सरकार ने इतिहास तथा भूगोल के विशय की आवस्सक्ता को इस्थीर कर दिया था पर ऐसी रुकावत नहीं थी लेकिन विभाग के अचानक इस फैसले ने शिक्षक आवेदुकों के पैरों से जमीन खिसका दी है नई नियुक्ति के एलान आवेदुकों की तमाम उमीदों पर पानी फेर दिया है शिक्षा विभाग ने 212 में नियमावली तयार की साल 2014 में नियमावली में संसोधन कर नोति जारी किया गया है प्रात्मिक शिक्षक के लिए इतिहास तथा भूगोल की आवस्सक्ता वेदा को खाशा मुश्किल होने वाली है बहुत सारे ऐसे अभियर्थी भी हैं जिनकी उम्रिस्रीमा इस वर समाप्त हो रही है नए नियमों से शिक्षा विभाग प्रश्न खड़े हो रहे हैं पहला प्रश्न है आखे शिक्षा विभाग ने अचानक नियम क्यों परिवर् अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे यूट्यूब चैनल बिहारी नियूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना न भूलें अगर यही वीडियो आप हमारे फेस्ट्बूक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें एम सेयर करें